स्रीमद भागवत महापुरान स्रीमद भागवत महात्मयम प्रत्मु अध्याया देवर्सी नारत की भक्ती से भेट सचिदा नंद स्वरूप भगवान स्री कृष्ण को हम नमस्कार करती हैं जो जगत की उत्पत्ती, इस्थिती और विनास के हितु तथा अध्याद्मिक, आधिदैविक और आधिभौतिक तीनों प्रकार के तापों का नास करने वाली हैं जिस समय स्री सूक देवजी का यग्योपवीत संसकार भी नहीं हुआ था तथा लौकिक वैदिक कर्मों के अनुस्थान का आउसर भी नहीं आया था तब ही उन्हें अकेले ही सन्यास लेनी के लिए घर से जाते देख कर उनके पिता व्यास जी वीरा से कातर होकर पुकारने लगे बेटा बेटा तुम कहां जा रहे हो उस समय व्रिक्षों ने तनमय होने के कारण स्री सूक देव जी की ओर से उत्तर दिया था ऐसे सरोभोद हर्दै स्वरूब स्री सूक देव मुनी को मैं नमस्कार करता हूँ एक बार भगवत कथामरित का रसास्वादन करने में कुसल मुनिवर सौनक जी ने नैमिशा रन्यशेत्र में विराजमान महामती सूत जी को नमस्कार करके उनसे पूछा सौनक जी बोले सूत जी आपका ज्यान अज्याना अंधकारों को नस्ट करने के लिए करोडो सूरियों के समान है आप हमारे कानों के लिए रसायन अम्रित स्वरू सार गर्भित कथा कहिए भक्ती ज्यान और वैरागे से प्राप्त होने वाले महान विवेक की व्रिधी किस प्रकार होती है तथा वैशनों लोग किस तरह इस माया मोह से अपना पीछा छुडाते हैं इस घोर कली काल में जीव प्राया आशुरी स्वभाव के हो गए हैं विविद कलीशों से अक्रांत इन जीवों को सुध बनाने का सर्वस्रेष्ट उपाय क्या है सूती जी आप हमें कोई ऐसा सास्वत साधन बताईए जो सबसे अधिक कल्यान कारी तथा पवित्र करने वालों में भी पवित्र हो तथा जो भगवान स्रीक्रश्न के प्राप्ति करा दे चिंता मणी केवल लौकिक सुख दे सकती है और कल्पवरिक्ष अधिक से अधिक स्वर्गिय संपत्ति दे सकता है परन्तो गुरुदेव प्रशन होकर भगवान का योगी दुरलव नित बैकुंठ धाम दे देती है सूत जी ने कहा सौनक जी तुम्हारी हृदय में भगवान का प्रीम है इसलिए मैं विचार कर तुम्हें संपूर्ण सिध्धानतों का निसकर सुनाता हूँ जो जन्व मृत्यों के भैका नास कर देता है जो भक्ती के प्रवाह को बढ़ाता है और भगवान स्री कृष्ण की प्रसन्यता का प्रधान कारण है मैं तुम्हें वह साधन बतलाता हूँ उसे सावधान होकर सुनो स्री सूकदीव जी ने कल्योग में जीवों के काल रूपी सर्प के मुक्का ग्रास होने के त्रास का अत्यांतिक नास करने के लिए स्रीमद भागवत सास्तर का प्रवचन किया है मन की सुध्धी के लिए इससे बढ़कर कोई साधन नहीं है जब मनुष्य के जन्म जन्मांतर का पुन्य उदै होता है तभी उसे इस भागवत सास्तर की प्राप्ती होती है जब सूकदेव जी राजा परिक्षित को या कथा सुनाने के लिए सभा में विराजमान हुए तब देवता लोग उनके पास अमरित का कलस लेकर आये देवता अपना काम बनाने में बड़े कुसल होते हैं अतः यहां भी सबने सूकदेव मुनी को नमस्कार करके कहा आप यह अमरित लेकर बदले में हमें कथामरित का दान दीजे इस परकार परस पर अदला बदली हो जाने पर राजा परिक्षित अमरित का पान करें और हम सब स्रीमत भागवत रूप अमरित का पान करेंगे इस संसार में कहां काच और कहां महा मुल्य मनी तथा कहां सुधा और कहां कथा स्री सूक देवजी ने यह सूच कर उस समय देवताओं की हसी उड़ा दी उन्हें भक्ती सोने यानि कथा का अनधिकारी जानकर कथा मृत का दान नहीं किया इस प्रकार यह स्रिमद भागवत की कथा देवताओं को भी दुरलब है पूर्वकाल में स्रिमद भागवत के स्रवन से ही राजा परिक्षित के मुक्ती देख कर ब्रह्मा जी को भी बड़ा अशर हुआ था उन्होंने सत्य लोक में तराजो बांध कर सब साधनों को तौला अन्य सभी साधन तौलनें में हलके पड़ गये अपने महत्व के कारण भागवत ही सबसे भारी रहा यह देखकर सभी रीशियों को बड़ा फिसमे हुआ उन्होंने कल युग में इस भगवत दूप भागवत सास्त्र को ही पढ़ने सुनने से तदकाल मोक्ष देनी वाला निश्य किया सब्ताह विधी से स्रवन करने पर यह निश्य भक्ति प्रदान करता है पूर्वकाल में इसे दया परायन सनकादी ने देवर्शी नारत को सुनाया था यद्पी देवर्शी ने पहले ब्रमाजी के मुख से इसे स्रवन कर लिया था तथा पि सप्ताह स्रवण की विधी तो उन्ही सनकादी नहीं बताया था। सौनक जी ने पूछा, सांसारिक प्रपंच से मुक्त एवं विचरंसिल नारत जी का सनकादी के साथ संयोग कहा हुआ और विधी विधान के स्रवण में उनकी पृति कैसे हुई। सूती जी ने कहा, अब मैं तुम्हें वह भक्ति पूर्ण कथानक सुनाता हूँ, जो स्री सूक देव जी ने मुझे अपना अनन्य सिस्थ से जानकर एकांत में सुनाया था। एक दिन विशाला पूरी में वे चारो निर्मल रुशी सत्सक के लिए आये थे। वहां उन्होंने नारत जी को देखा। संकादी ने पूचा, ब्राम्हन, आपका मुख उदास क्यों हो रहा है? आप चिंतातुर कैसे हैं? इतनी जल्दी जल्दी आप कहां जा रहे हैं? और आपका आगमन कहां से हो रहा है? इस समय तो आप उस पुरुस के समान व्याकुल जान पड़ते हैं, जिसका सारा धन लुट गया हो। आप जैसे आसकती रहित पुरुसों के लिए यह उचित नहीं है। इसका कारण बताईए। नारत जी ने कहा, मैं सर्वुत्तम लोग समझ कर पृत्वी में आया था। यहां पुसकर, प्रयाग, काशी, गोधावरी, हरीद्वार, कुरुकशेत्र, स्रीरंग और सेतुबंध आदी कई तीर्थों में मैं इधर-उधर विचारता रहा। किन्तो मुझे कहीं भी मन को संतोज देने वाली सांती नहीं मिली। इस समय अधर्म के सहायक कल यूग ने सारी पृत्वी को पीडित कर रखा है। अब यहां सत्य, तब, सौच, धया, दान आदी कुछ भी नहीं है। वेचारे जीव केवल अपना पेट पालने में लगे हुए हैं। वे असत्यभाशी, आलसी, मंद बुद्धी, भाग्यहीन, उपद्रव ग्रस्त हो गए हैं। जो साधू संत कहे जाते हैं, वे पूरे पाखंडी हो कहे हैं। देखने में तो वे विरक्त हैं, किन्तु इस्त्री, धन, आदी सभी का परिग्रा करते हैं। घरों में इस्त्रियों का राज्य है, साले सालाकार बनने हुए हैं, लोब से लोग कन्या विग्रह करते हैं और इस्त्री पुरुसों में कलह मचा रहता है। महात्माओं के आश्रम, तिर्ध और नदियों पर यवनों का अधिकार हो गया है, उन दुस्टों ने बहुत से देवाले भी नस्ट कर दिये हैं। इस समय यहां न कोई योगी है, न सिद्ध है, न ज्यानी है, न सत कर्म करने वाला ही है। सारे साधन इस समय कली रूप दावा नल से जलकर भस्म हो गया है। इस कली यूग में सभी देशवासी बाजारों में अन बेचने लगी हैं। ब्राम्हन लोग पैसा लेकर वेद बढ़ाते हैं और इस्त्रियां वैस्या व्रती से निर्वाक करने लगी है। इस तरह कली यूग के दोस्त देखता और पृत्वी पर विचरता हुआ। मैं यमुना जी के तट पर पहुँचा जहां भगवान स्रीक्रिश्न की अनेको लिलाए हो चुकी है। मुनिवरों सुनिए वहां मैंने एक बड़ा आश्यर्य देखा। वहां एक यूवती इस्त्री खिन्न मन से बैठी थी। उसके पास दो व्रिध पुरुस अचेत अवस्था में पड़े जोर जोर से सांस ले रहे थे। वहत्तरोनी उनकी सीवा करती हुई। कभी उन्हें चेत कराने का प्रत्न करती और कभी उनके आगे रोने लगती थी। वह अपने सरीर के रक्षक परमात्मा को दसो दिशाओं में देख रही थी। उसके चारो और सैक्डो इस्त्रियां उसे पंखा ज़ल रही थी और बार बार समझाती जाती थी। दूर से यह सब चरित देखकर मैं कौतूहलवस उसके पास चला गया। मुझे देखकर वह यूवती खड़ी हो गई और बड़ी व्याकुल होकर कहने लगी। यूवती ने कहा अजी महात्मा जी छणभट हर जाए और मेरी चिंता को भी नस्ट कर दीजे। आपका दर्सन तो संसार के सभी पापों को सर्वथा नस्ट कर देने वाला है। आपके वचनों से मेरे दुख की भी बहुत कुछ सांती हो जाएगी। मनुष्य का जब बड़ा भाग्य होता है तब ही आपके दर्सन हुआ करती है। नारत जी कहते हैं तब मैंने उस इस्त्री से पूछा देवी तुम कौन हो ये दोनों पुरुस तुम्हारे क्या होती हैं और तुम्हारे पास ये गमल नैनी देवियां कौन हैं। तुम हमें विस्तार से अपने दुख कारण बताओ। युवती ने कहा मेरा नाम भक्ती है ये ग्यान और वैरागे नामक मेरे पुत्र हैं समय के फेर से ही ये ऐसे जरजर हो गए हैं। ये देवियां गंगाजी आदी नदियां हैं ये सब मेरी सेवा करने के लिए ही आई है। इस प्रकार साक्षा देवियों के द्वारा सेवित होने पर भी मुझे सुख सांती नहीं है। तपोधन अब ध्यान देकर मेरा व्रतांत सुनिये। मेरी कथा वैसे तो प्रसिद्ध है फिर भी उसे सुनकर आप मुझे सांती प्रदान करें। मैं द्रविड देश में उत्पन्य हुई, करनाटक में बढ़ी, कहीं कहीं महारास्टर में सम्मानित हुई, किन्तु गुजरात में मुझे को बुढ़ापे ने आघेरा। वहाँ घोर कल्यूक के प्रभाव से पाखंडियों ने मुझे अंग भंग कर दिया। चिरकाल तक या अवस्था रहने के कारण मैं अपने पुत्रों के साथ दुर्बल और निस्तेज हो गई। अब जब से मैं व्रिन्दावन आई तब से पुना परम सुंदरी सुरूपवती नवयूवती हो गई हूँ। किन्तु सामने पड़े हुई ये दोनों मेरे पुत्र ठके मान दे दुखी हो रहे हैं। अब मैं यह स्थान छोड़कर अन्यत्र जाना चाहती हूँ। ये दोनों बुढ़े हो गए हैं, इसी दुख से मैं दुखी हूँ। मैं तरूनी क्यों? और ये दोनों मेरे पुत्र बुढ़े क्यों? हम तीनों साथ साथ रहने वाले हैं। फिर्या, विपरीत्ता क्यों? होना तो यह चाहिए कि माता बुढ़ी हो जाए। इसी से मैं अशरच की चित्त से अपनी इस अवस्था पर सोप करती रहती हूँ आप परमबुद्धिमान एवं योग निधी हैं इसका क्या कारण हो सकता है बताईए नारजी ने कहा साधवी मैं अपने हृदय में ग्यान दरश्टी से तुम्हारे संपोर्ण दुख का कारण देखता हूँ तुम्हें विशाद नहीं करना चाहिए स्री हरी तुम्हारा कल्यान करेंगे सूत जी कहती है मुनिवर नारजी ने एक च्छन में ही उसका कारण जानकर कहा नारजी ने कहा हे देवी सावधान होकर सुनो यह दारून कल्यूग है इसी से इसमें सदाचार, योगमार्ग और तप आदी सभी लुपत हो गए है लोग सठता और दुसकर्म में लगकर अगासुर बन रहे हैं संसार में जहां देखो वही सत पुरुष दुख से मलान है और दोस्ट सुख ही हो रहे है इस समय जिस बद्धिमान पुरुष का धहरे बना रहे वही बड़ा ज्यानी या पंडित है प्रित्वी क्रमसा प्रतिवर्स सेज जी के लिए भार रूप होती जा रही है अब यह छूनी योगे तो क्या देखनी योगे भी नहीं रह गई है और ना इसमें कहीं मंगल ही दिखाई देता है अब किसी को पुत्रों के साथ तुम्हारा दर्सन भी नहीं होता विस्या अनुराग के कारण अंधे बने हुए जीवों से उपेक्षित होकर तुम जरजर हो रही थी व्रिंदावन के संयोग से तुम फिर नवीन तरूनी हो गई हो अतः यह व्रिंदावन धाम धन्य है जहां भक्ति सरवत्र नर्त्य कर रही है परन्तों तुम्हारे इन दोनों पुत्रों का यहां कोई ग्रहक नहीं है इसलिए इनका बुढ़ापा नहीं छूट रहा है यहां इनको कुछ आत्मसुक की प्राप्ति होने के कारण यह सोते से जान पड़ते हैं भक्ति ने कहा राजा परिक्षित ने इस पापी कल्यूग को क्यों रहने दिया इसके आते ही सब वस्तूओं का सार ना जाने कहां चला गया करुना मैं स्री हरी से भी यह अधर्म कैसे देखा जाता है हे मुने मेरा यह संदे दूर कीजिए आपके वच्चनों से मुझे बड़ी सांती मिली है नारज जी ने कहा बाले यदि तुमने पूछा है तो प्रेम से सुनो कल्यानी मैं तुमें सब बताऊंगा और तुमारा दुख दूर हो जाएगा जिस दिन भगवान स्रिक्रिश्न इस भू लोग को छोड़ कर अपने परंधाम को पधारे उसी दिन से यहां संपूर्ण साधनों में बाधा डालने वाला कल्यूग आ गया दिगविजय के समय राजा परिक्षित की दृष्टी पढ़ने पर कल्यूग दीन के समान उनकी सरण में आया ब्रहमर के समान सार ग्राही राजा ने यह निश्य किया कि इसका वध मुझे नहीं करना चाहिए क्योंकि जो फल तपश्या, योग इवं समाधी से भी नहीं मिलता कल्यूग में वही फल स्रीहरी कीर्टन से ही भली भाते मिल जाता है इस प्रकार सार हीन होने पर भी, उसे इस एक ही दृष्टी से सार युक्त देखकर उन्होंने कल्यूग में उत्पन्य होने वाले जीवों के सुख के लिए ही इसे रहने दिया था इस समय लोगों के कुक कर्म में प्रविर्ट होने के कारण सभी वस्तूओं का सार निकल गया है और प्रिथ्वी के सारे पदार्थ बीजहीन, भूसी के समान हो गये है ब्रामण केवल अन्य धनादी के लिए लोभवस, घरकर एवं जन जन को भागवत की कथा सुनानी लगे हैं इसलिए कथा का सार चला गया तीर्थों में नाना प्रकार के अत्यन्त घोर कर्म करने वाले नास्तिक और नार के पूरुस भी रहने लगी हैं इसलिए तीर्थों का भी प्रभाव जाता रहा जिनका चित, निरंतर, काम, क्रोध, महान लोब और तृष्णा से तपता रहता है वे भी तपस्या का ढोंग करने लगे हैं इसलिए तब का भी सार निकल गया मन पर काबू ना होने के कारण तथा लोब, दंब और पाखंड का आश्रे लेने के कारण इवं सास्त्र का अभ्यास ना करने से ध्यान योग का फल मिट गया पंडितों की या दसा है कि वे अपनी इस्त्रियों के साथ पशू की तरह रमन करते हैं, उनमें संतान पैदा करने की कुसलता पाई जाती है, मुक्ती साधन में वे सर्वता अकुशल है संप्रदाया अनुसार, प्राप्त हुई, वैश्नावता भी कहीं देखने में नहीं आती, इस प्रकार जगा जगा सभी वस्त्वों का सार लुप्त हो गया है यह तो इस युक का स्वभाव ही है, इसमें किसी का दोस नहीं है, इसी से पुन्डरी काक्ष भगवान बहुत समीप रहते हुए भी, यह सब सह रहे हैं सूती जी कहते हैं, शौनक जी, इस प्रकार देवर्षी नारद के वचन सुनकर भगती को बड़ा अश्य दे हुआ, फिर उसने जो कुछ कहा, उसे सुनिए भक्ती ने कहा, देवर्षी आप धर्ण्य है, मेरा बड़ा सौभागि था जो आपका समागम हुआ, संसार में साधूं का दर्सन ही समस्थ सिद्धियों का परम कारण है आपका कीवल एक बार का उपदीश धारन करके, कथाधू कुमार प्रहलादनी माया पर विज़े प्राप्त कर ली थी दुरूव ने भी आपकी क्रिपा से ही दुरूपद प्राप्त किया था आप सरो मंगल में और साक्षाद स्री ब्रम्हा जी के पुत्र है मैं आपको नमस्कार करती हूँ तो यहाँ पे प्रथम अध्याय समाप्त होता है